निशान जेजे आपना चरोण मांदन वप्रणा आपसी हरीराइस ती मोदैसी जगत गुरुसी मदवल बाचारेना सत्तरमी पेडिना एक जढ़रता युवा आचार्या छू आपसी पुष्ची समराइदया एक जढ़रता युवा आपसी पुष्ची सम्राइदया आपचा अर्थया देश विदेश मापदार ववश्णू ने सतर अधर मांदना ने स्वाद मार्ग पएरिद करोशू आपसी सुरत मां काम देनू गाउषारा हाते पन कायरातत आपसरी, सीजी मंदी जुन द्वारा वश्णों ने अम के टली तहीं थी 4-5 वारा बीराजी गया चो अने जुदा जुदा गन्थों पर अमने एटलू सुंदा वतनामत नो वश्णों नो खूप सररवानी ती अमने खूप सरस्री ती अमने पोशन आपी आपयो चे अने आप नो जुदा खूप सिवल बादी सकी जे ओजेच दन्वत पराम हलो आलो अरो अवाज आवेच्छे तुम ने? हाजेचे सुने देरो पर विख है अवाजने जुआ जूआ जूआ जूएटे विश्री बाल्वादी से घीजे श्री उसाइची परमदयार घीजे श्रीको बार लाल प्यारे की जै श्रीको बुलनात की जै बुलो गॉमाता की जै बुलो गॉमाता की जै नमा मी गॉलाधेशम लीला मानूषविक्रहं मुरजाधिशं विष्वविभं पार्वति प्राण वल्डवं मायापादि इचित्रुपादि प्रति बंदरिवारक तर्पहत पुर्मदाम धानाम पायाद्वो भर्त भुक्षन नमामी श्रीपती देवं पल्लभं बल्लभात्म जम् यह करोति सदारन्य मंगलं जनबर्चिते वन्देहं को कुलाधिशं भगवन्तं क्रपानिधें पावनोया मुनेजात् कलवक्षोरेट्पिजेश्वया नमामी गोगुलाधिशं लीला मानुषविक्रहं प्रजाधिशं पिष्वविभं आर्वति प्रानकल्लभं पुष्टिमार्गियसर्वग्य् करुनारसबूरित त्रेष्ठवलप्रदाताच्य तस्मै स्री गुरुवे नमां सिरस्च पादां पुझसर्ट्रणां योग्यं ददोयो यदुवं स्चंद्र तूत्या जनत्या विनजे नहीं ओ पाल लालं शर्णं प्रपत्ते श्री पाल लालं शर्णं क्रपत्ते श्री वाग्पतय नमां श्री मदाचार्य चर्ण कमले यो नमा श्री गोपी जन्पल्ल भायनवा श्री गोपुल नाथ की जै श्री गोपुल पति को नमनकर धर्वल भाको तिहान इनके चर्ण प्रतापते पूरन होत सब काम प्राण प्रिय निकुञ्ज नायक अमारा माथे विराजता श्री गोपाल प्रभु श्री रसिया प्रभु सर्वे स्वरूपोना युगल च्रणार भिन्तमा पोटान को टेटा रुपनाम उपस्थेत भगवद च्रणा नुरागी सत्संग अनुरागी नित्यनियमी सेवा परायन आपसो अत्यन्त भावुक उस्साही वल्लबना प्रपापात्र वल्लबी वैश्णाव जनों श्री जी मंदिर एले युएसे साथे जोडायला सर्वे कर्मनिष्ठ तिवा परायन क्यार्य करता गणों तेमर अमारा परमस नहीं एवा ये बारम वाद आ सत्संग नी कड़ी थी आपने सव ने जोडे छे एवा आत्मिया श्मिता भेन आप सव जुमस्थ वैश्णप्रंद खुबज प्रसंद आछे के फरी एक वखाद भगवद क्रपा ना फड़स्वरूपे आ भगवद चर्चा भगवद सत्संग माटे आपने सव सम्मेलित थेया छिये थोड़ा समय पहला आपने मरे हाता आप बधाने स्मर्ण माहाश्ये ते वक्ते भगवान ना परमभक्त शी प्रहलाद जीनी स्तूती उपर आपने चर्चा करिया थे पहला पना आपने मरे हाता ते वक्ते शी शी हरी राय महा प्रभूजी कृत शिक्षा पत्र उपर आपने विचार करियो हतो अने आप वक्ते फरी आपने भेगा थेया छिये एक सुंदर मजाना विशय साथ है शी गोकल नाज जीना चूबी स्वचनाम रत श्री जी मंदिर नो आजे सत्संग नो क्रम चाली रहवाच है अने ये पन धना समयत्री एकले मोटे भागे श्मीदावेन साथे जारे मारी चर्चा थती अती इमने विननती करिये विचार करियो के कया विशय उपर चर्चा करशू तो इमने में विशय आपया तो तरह तेमने वुत्तर आपको विजय जी आ विशय लेवाई करियो छे वल्ला भाख्यान लेवाई करियो छे शोडस ग्रंथ ना गना ग्रंथो लेवाई करिया छे एकले मने थोड़ी पुड़ी अच्रज थाई वेदु कया विशय उपर आपने चर्चा करिये गना समय छे आपता सस्संग करी रहा छो एटले सांप्रदाइक घना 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 ग्रंथो उपर आप भगवत सस्संग पामी चुकिया छो शे गोकुल नाज जी नीज गुरुपा छी आपे प्रिणा करी मिसमीताबिन ने पर वाद करी कि में तो आपने शे गोकुल नाज जी ना चोवी स्वचनाम्रुत लहिए यहाज जी आ विशे पुर सुन्दर जी आवयो पन न थी तो शी आचारे चरननीज क्रपा शी गोकलेश प्रभुनी क्रपा थी आ विशे नकी करवाम आवयो खुब जी सुन्दर विशे जी वोई पन विशे वोई पन ग्रंथ जारे आपने लेतला होये तो सौथी पहला प्रिये जानों एक ग्रंथ ना करता नो विचार करवो आवश्यक्त थी गयाई परन्तु आ वक्ते मारा माटे इतनु गदु एम कहीश के सरण छे के संप्रदाये मां आपना कुष्टी मारग मां यहां कोई वैश्णों नहीं होये जे शी गोकुल नाज्जी थी परिचित ना संप्रदाये ना पुष्टी मारग ना चो मुख्य चार आचार्यों नी वात करिये दे जनों तो सवती पहला जगत गुरू शिमर वल्लभाचाए एमना ची परंपरामा प्रभूचरण श्रीकुसायंजी श्रीकुसायंजी नी जे ढिप्य परंपरामा चतुर्थकुमार श्रीघोकुल नाज्जी अनि श्रिकोकुल नाच जी, पच्छी, यहमना आगला करम मा जो विचार करी कि जिम्नों पुष्टी मार्ग मां बोग मोटु योगदान ने छे, तो येचे आपना श्रिहरी राय महाप। श्रिकोसाइजी नाच तुर्त कुमार श्रिकोकुल नाच जी, घणा घणा प्रसंगों नो विचार करी शकाए, परन्तु मुख्य श्रिकोकुल नाच जी जाले बात आगे, और जो माला ने तिलक नी बात नो करिये, तो येम कही शकाए, ये क्या है कमी रही गई है, आजे जे वैष्णाव तानू गवरों प्रेजनों आपने प्राप्त थाईचे, ये शी गोकुल नाच जीनीच क्रपाचे, आपनने कोई वैष्णाव कही ने बोलावेचे, मानो शी गोकुलेश प्रभुनी क्रपाचे, आपे जे कारे करे ओचे, संक्षित्त माँ, कानके प्रसंग तो इटलो बदो प्रसित्त छे, प्रचिलित्त छे, बधाने खालेचे, पन संक्षित्त माँ, आपने ए विशय ने लई अने आपने विशय उपरागर बद्गे, शी गोकुलेश प्रभुना समय माँ, चित्रुप सन्यासी, जेने बाश्राह साथे, एउ नक्की कर्यू, बाश्राह ने वात करी जहांगीर नू राज्चिय अन्दू ने वक्ते, कि जेम इस्लाम नी अंदर गना बजा नियम हो छे, एवी जविते, हिंदू धर्म नी अंदर पन नियम पारवो आवेश्यक छे, और हिंदू धर्म नी अंदर महत्वनो नियम, कि तरेंग हिंदू ए रुदराक्षमी माला पेडवी जोए, हन्ये माता उपर त्रिपुंद ध धारण करूँ जोए, हे बार्षा, आपनी वाद, बधा मान से, आप एक ठत्व जाहर करूँ, अध्यार ना गणा गणा एवा हिंदू हो छे, जे रुदराक्षमी माला पेड़ता नथी, माता उपर त्रिपुंद धारण करता नथी, एमने माता उपर उर्थपुंद धिलक धारण करवानों शडू करियों छे, गणा मा दिलसी नी माला पेरवानों प्रारंब करेवा छे, जहां गिरवार्षाय ए फत्व जाहर करेओ, अपने पच्चीतों आपने जानिये जचीये, कि घणा घणा ए समय भैवीत थाई ने माला आने तिलक नों त्यागते, परन्तु आपनी वैश्णों परंपरामा इशिकुकुल नाजी ना अनन्य सेव को हता, ए आ बार्षा ना आदेश थी भैवीत नभीत है, गोखोलनाजी ये आग्या करेगा, ए गंवीत भी परिस्थिती केम नों आवी जाए, पर अमें अमारा गड़ा माथी माला ने माता उपर तिलक क्यारे पर इन्हें छोड़ुशु नहीं, प्राम उपर संकट केम नों आवी जाए, छतापन अमें माला ने तिलक नों त्याग नहीं करेगा, चित्रुप साथे सास्त्रार्त थयो, पाष्टा साथे घणी-घणी मुला कातो थई, अने ए समय ए उपर निणे लेवाम आवेओ, जो आप माला ने तिलक नों छोड़ो तो पछि आप गोखुल ने छोड़ुशु ने छोड़ुशु श्री गोखुल नाजी मुतारिये, जे आपी छे जगदीश, कोन छे माला उतरावे, माला बांधी पहशीशु, शीश जे बांधीये छे, ते शीश साथे जाये, पन हाथे करी माला उतारू, एवो केम करी शकाये, माला केम उतारिये, शीश गोखुल नाजीए, गोखुल छोड़ियों, बन माला ने जिलव तो त्याग नथे, दुर भागी छे जीव, जे आवात में समझी नथी शक्ता प्रेजनों, ए समये एटनो बिरोध हतो, शताफं, शक्ता है, शोड़ियों, शीश बिरोध हतो, शीश बोखुल नाजीए, अन्यन्यक रुपा पात्र, सेव को माला ने तिलग छोड़वा मते राजी ना हता, एम ने कोई पड जातो भै ना हतो, एक ने पोताना प्राणनो पर विचार नती करें पोताना धर्म उपर टकी ने रहा तुर्भागी छे जिव्जे आजे आ समय आ वातने समझी नती शक्त तिलक करवा मां संकोच थाये छे मारा पेरवा मां संकोच थाये छे ए वास्तों मां दुरभागी चीन छे श्री गोकुल नाजी नो इस संघर्ष आपनेम लागे के बस ए थोड़ा समय चाले हो अशे पर तमें जो रंथो वाचो तो तमने ख्ञाल आउशे श्री गोकुल ना जीए आज संघर्ष करयो छे शी गोकुल आपे छोड़ी देलु गोकुल छोड़ी नाँ काशी पधारी गया जोरमजी पधारी गया अने शी ख़वरा संघर्ष आपनेम बढ़वा मां आप काश्मीर संघर्ष या छे प्रमाडा तिलक नो त्याग नथी करें। छो बरर्ष सुधिया संगर्ष चालू रहें। इद्वार बंद कर देओ। आवर जिवर बंद रागो प्री करें। छिल्ले बाश्रा ने पुता नी भूल सम्झेहाई। शिगोकुल ना जीने विनन्ती करी क्या आप उनह गोकुल पधारो। शिगोकलेश प्रभू गोकुल पधार्या छे। पुष्टि भक्ति मारग नी रंगोडी जगत गुरू श्रिमत वलभाचारे महाप्रभुय स्रित करी। भक्ति ना रंग श्रि गुसाएंजी एमा पुर्या परन्तु ए रंगोडी नी रक्षा जुपय करी। तो आपरा शिगोकुल नाजी करी। एटला माट्याजी कहवाएचे के वैष्णव नी सवार। ये शिगोकुल नाजी नी क्रपानु स्मन कर्या वकर थैजन शके। धना आगर येवा नित्यनियमी वैष्णव होय। जेनों नियम होय के उठतानी साथे सवत्वी पहला कंधी ना तरशंग तरे। वैष्णव नी सवार। सवत्वी पहला शिगोकुल नाजी नु स्मन थाए। अने वैष्णव नी रात्री। ये पड़ें कई शकाए। के श्री गोकुल नाजी ना स्मन वगर अशक्या चिए। आनके जारे आपने रात्री ना समय भगवद वार्ता, भगवद चर्चा, भगवद सत्संग मा भिगा थता होई। तो ये श्री गोकुल नाजी नी क्रपा चे प्रिजन। गणा-गणा रंथो श्री गोकुल नाजी ये प्रगट करया छे। अने खास करीने श्री गोकुल नाजी नूँचे वच्जनाम्रत साहित्य चे प्रिजन। प्रत्तीक वईष्णौ जे निर्तिनियमी ससंग परायनी छे। एश्री गोकुल नाजी नुआ वच्णाम्लुत साहित्यने पोताना दैनिक सत्संग मां राखतु होईजे। आपने जे 84.552 वारताजी मांची एचिये, एश्री गोकुल नाजी आपने आपीछे। नीज वारता, घरू वारता, शिनाजी ने प्रागट्य वारता, बैठक चरित्र भाव सिंधु, शिगोकुल नाजी ना हासी प्रसंगो, केट केटला गरंथो नी चर्चा करिये प्रिखे। स्वर्वभ भाव ना, लीला भाव भाव ना, भाव भाव ना, केट केटला गरंथो? आओ जेटला पन गरंथो चे, प्रिजनो, आश्वी गोकुल नाजी ना तैनिक वच्नाम्रुद, आपनो यो नियम, क्या आप निक्ये सांजना रात्री ना समय भगवद वोज सत्संग करता, घनागना वहिष्णों इनु स्रवन करता, अन्ने, एजे वचनाम्रुत साहित्ये छे, ए आजे पौन प्रिये जनों, वहिष्णों बोताना नित्ति नियम नेंद राखे छे, एवोज एक ग्रान्त, शिवोगोल नाजीना चोवीस वचनाम्रुत छे, जो आजे वचनाम्रुत साहित्ये छे, एक कोई व्यक्ति विशेश माटे प्रगट करवा मन थी आग्यों, एम आपड़े शोड़स ग्रंथ नों विचार करिये, के शे महाप्रभोजी ये शोड़स ग्रंथ प्रगट करिया, एक कोई एक भग्वत ये निमित बनावे, एक ग्र ये नारणदास कायस्त अंबा लाना एमना माटे आपे प्रगट करयो, जारे भग्वत ये शे आचायर जी नी सन्मुक थया, भिंती करी, के महाराज एसी गृपा करो के संसार को सूख दूख, कचुप आधाय नों करे, मारू मन धाकोर जी मां लागे लू रहे, लते वक्ते चितनी एका गरता माटे शी आचारे चराणे वालबूद गरंद प्रगट करयो, जेम सिध्धान्त मुट्तावली छे ए अच्चुद दासजी माटे प्रगट करयो, जेम नवरत्न गरंद छे ए गोविंद दूबे माटे चतुष्लोगी राना व्यास माटे प्रगट करयो, भक्ति वर्धनी गरंद पुर्षोक्तम जोशी माटे प्रगट करयो, जेम कही शकाए, प्रभव कोई ने कोई ने निमित बनावे, और इनू फर समग्र स्रुष्टी ने प्राप्त थतुवए छे, जेम अरजुन निमित बन्या, तो आपने भगवत गीता मणी, जेम राजा परिक्षित निमित बन्या, तो आपने श्रीमद भागवत मड़ियू, जेम अ भगवधियू निमित बन्या, तो आपने अनेक अनेक शे आचारे चरण श्री गुसाएं की ना ग्रंथो मड़िया, जेम श्री गोपेश्वर की निमित बन्या, तो आपने श्री अर्लाय प्रगट करेनु श्रिक्षा पत्र मुर्ट अने एवे जिरिते प्रेजनों आहिना पर श्री गोकुल नाजी अने श्री गोकुल नाजी ना अनन्य कृपा पात्र सेवग श्री कल्यान भटजी नम्मित बन्याची आज चोविस वचनाम्रत नी जो भूमिकाना अपने दर्शन करिये एक दिवस श्री गोकुल नाजी पुष्टी मारत नों सिध्धान्त श्री पुसाईजी ने पुछ्योग काका जी कृपा करके मारत को सिध्धान्त प्री जो आप्रश्न आप्रस्न अपने अवारनवार सांभड़ हो चैना इन अरूड़त श्री आथा वार। परन्तु क्यारे पड़ एक सिध्धान्तने समझवानेयों विचार इना मांटे कोई प्रहत्न खो ओचा थेगा एक्सक्तु। अहियां श्ये गोगुलेश प्रभवे भिनंति करें ते मार्गों को सिध्धान्त प्रपा करके आप मुगों कहो। नश्री गुसाइंगी है चाचा हरिवंसि नाक ची भड़क्षि जव भगव्यदियों निमित्व बना गी काण है श्री गोकुल नादजी नी चाथे अनेक भगव्यदियों पड़े रह उक उतका ताओ श्रिभुसाइज ये मार्गनों सिद्धान्त श्रिभुकुलनाची ने करते। श्रिभुकुलनाची एकागर चित्त थिये श्रमन करे। और पच्छी आप उतानी बैठ़ब जिमा पधार्या एनुँ चिंतन करवार माटने। भगवद सत्संग और भगवद सत्संग नुँ भगवद मनन आवश्चत। सत्संग आपड़ा जीवन माँ प्रेजनों त्यारे जो फलिगूत थाये कि जारे ए सत्संग ने आपड़ा मनन मा लागिये। जो सांबर वे अथो, कह वो प्रसंग आवे वातो, कह या वचनाम रूत आपरेश्टवन करेया। जहां सुधी नुँ चिंतन नहीं थाय। त्यहां सुधी ए सत्संग आत्म साथ नहीं थाय। श्रीगुपलेश प्रभुकान चिंतन करी रहाः छे। एक आंद मां बेठेकी मां बिराजेला अचे अने ए जिंदन निक्षणों मां श्री गोकुल नाजी ना ननित्रवाबात्र सेवक श्रेकल्यान भटजी आविया छे आवी ने डंडवत्त करया ते हाथ जोडी ने उभाराया श्री गोकुल नाजी ना नित्रवाबंद छे ध्यान वाचे आप आपमों ध्यान नथी कि आपनी सन्मोक को उभूज उल्ले खेवो आवे छे कि चार घड़ी विती गई श्रीगोकुल नाजी ने सुधी आवे जोयूत सामे कल्यान भटजी तेकनी भाव साथे उभाचे आपे सहज बचना मुर्द करे आरे कल्यान भटज आपकब आए ये राज चार घड़ी भई आप चिंतन में हते श्रीगोकुल नाज जी ने मारग को सिध्धान्त करें कल्यान भटजी देन निता पूंडवक बिंटी करें जे राज जो हमारे में एसी योग्यता होए हमारों कचु पात्रता होए हमारी हमारों अधिकार होए तो जे राज हमको कृपा करके ये मारग को सिध्धान्त करें पुष्टी मारग को सिध्धान्त है पड़ों कठीन है कल्यान भटजी करू जे राज आप प्रुपा करो तो जो कठीन है वो सुलब हो जाए खुप पिंती करी शी गोकलेश प्रभु प्रसन्य थाईने ये मने मारगनों सिध्धान्त जे वच्चना मृत शी गुसाएं जी ये गोकुलना जीने कया हाता एज मारगनों सिध्धान्त वच्चना मृत हवेश गोकुलना जी कल्यान भटजी ने कही रहा ची आप इस परश्ट आक्या करी छे प्रीजनों कि कल्यान भटजी यह वच्चना मृत अती दुरलभ हैं यह कोई के आगे प्रगट करवे के नहीं हैं तुम भगवतियों हो हमारे में पृतिवारे हो या लिये तुम सुखत हैं अनि हवे श्री गोकुलना जी पुष्टी मारगनों सिध्धान्त श्री कल्यान भटजी ने कही रहा ची प्रीजनों एज आज चोवीस वच्चा मृच्चे मारगनों सिध्धान्त रद्यारूड होए याद करवे प्रसंग जारे श्याचायरे चरण मेगन जी उपर प्रसंद थया प्रुष्णदाल्स मेगन अने इतला बजा प्रसंग करो कि कच्चु हमसे मांगो द्वार बंद कर दो को आवे नहीं को जावे नहीं ते वक्ते सबसे पहलो जे मांगवानी वात आवी तो एच वात मांगी कि जे राज इसी गुपा करो कि मारगनों को सिध्धान तरद्यारूड होड़ू जाए वाला वैष्णो इवाज भगोद्यों नुस्मन करी श्रीगुपुल नाज्जी ना जाणों मां डंडूत प्रणाम करी मारगना सिध्धान्त रूप के पच्छी एम कही शटाए के वैष्णों ना कर्तभ्य रूप के वैष्णों ना लक्ष्णों रूप जहां चोवीस वचनाम्रुत छे इन आपने दर्शन करवानाच्छी वचनाम्रुत्तों सागर्ज आपने आपनी पासे समय पन बहुँ टूक हो जे बेज दिवस तो जेकलू बने एकलू आपने चिंतन करवानों प्रहत्न करशु जोवीस वचनाम्रुत नी अंदर चोवीस लक्षणों के पचे चोवीस कर्तभ्यों चोवीस सिध्धान तो जी रिते आपने सम्झाए ए रित आपने गुरहन करवानों चे वईष्णों ना मुख्य पे लक्षण वे रिते वईष्णों ने आपने चानी शक्ये एक यहान आपो स्वरूप लक्षण और बिजू कार्य लक्षण वेष्णों पे रिते ओड़क्षण तो सवती पहला स्वरूप लक्षण एस स्वरूप थी वईष्णों हो जोईए माथाव पर तिलक छे लाल कंकुनू उर्दपुंड तिलक यह पची डंडाकार तिलक यहने करेलू चे हां तो आवईष्णों चे एना गड़ामा तुलसीनी बे मारा चे हां आवईष्णों च एने शो तोती बंडी धारन करेला चे हां एवईष्णों चे आवईष्णों चे प्रिजनों आ रिते स्वरूप थी वईष्णों तुर्भाग्य निवात आजे एवईष्णों ने उड़ा खुबो तुर्गम थाई गएवईवजे आई कोई भकील होए साधार्न त्रष्टान थे समझे तो इना एवईष्ण थी आपने इने समझी सके नों परीचे आपने मेरूईश्ट थे कोई डॉक्टर होए तो इनों परी परवेश होए इना थी आपने इने परीचित्थ ही शक्ये कोई विध्यार्ती होए तो इनों पर एक ड्रेस छे इना थी आपने इने ओर्खी शक्ये कि वैष्णवने ओलखो ता वैष्णवने स्वरूप लक्षण कि जेना माथाव पर दिलक होए चोटी होए दोती बंडी जेने धालार करे ली छे अने गलामा कंधी जेने पहरे ली छे तूर्थी आउतो होए ले तरत आपने जानी जिए क्या कोई वैष्णव आवी रहोट आ स्वरूप लक्षण चेए अने बिजू लक्षण चेप्रेजनों कारिय लक्षण ज्याना परोगे अहिया आ चोवी स्वचनाम्रत्न यंदर वैष्णवोना कारिय लक्षण नी चर्चा करवा मावी जेने वैष्णवों जया करया कार्य करवा इनू कर्त प्रेश हो छे ए चर्चा नहीं चुवीस वचनाम्रत्न मा करवा मावी जेए तो आवो श्री गुकलेश प्रभु ने रंड़त्रणाम करी प्रथम वचनाम्रत्न यंदर प्रवेश करिये व्रजभाशा नी अंदर आवचनाम्रत्न चेटले हूं थुडिक व्रजभाशा पन लैश तद अक्षरश उच्यते ए सिद्धान्त साथे श्री गुकुल नाजी नी वाने नू आपड़े अवगाहन करिये अवच्री गुकुल नाजी भगवदियन के लक्षण तथा कुष्णी मार्यक को सिंधान्त कल्यान भट प्रदी कहत हैं सु प्रथम तो अन्याश्रे नो करनो अन्याश्रे जो है वो महाबाधत है और आश्रे तो एक शिनाजी बावा को ही करनो तो आश्रे सिद्ध होई जाए ते सर्व कार्य सिद्ध होई गो सौथी भहलू वच्णाम्रत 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 तो घरू मोटू छे पड़त सार रूप अन्याश्रे महाबाधत ज्यानापोर सौथी पहलो सिद्ध हांत जेकलो बदो महत्वनों छे द्वार रूप आ सिद्धान तो छे जेम प्रविश करता हुए कोई ग्रहनी अंदर तो नहीं द्वार होए इम आ द्वार रूप आ प्रथम सिद्धान तो प्रथम करतव्य कि जो अपने पुष्टी भक्ती महाबाधत नी अंदर प्रवेश करवो होए तो सौथी पहलो सिद्धान तो आपने अन्याश्रे थी वजवान छे अन्याश्रे महाबाधक है जे पतननों कारण छे शिद्धाय महाप्रभूतो शिक्षा पत्र नी अंदर पुदानी चिंता अव्यक्त करता त्यां सुथिया भागया करे छे संसारिना सदादुष्ट संगिना अन्यदोशत बहिर मुखानां बत्तानां पुतो मार्ग स्थिते रुख्वे जे जीव सदादुष्ट संग मां रहे छे तोशती अन्य तोशती भरेलो छे जे बहिर मुख जीव जे अन्याश्री जीव छे शीहर्राय महाप्रबु आगया करे छे के एवा जीव नी आ मार्ग मां कई रिते स्थिती थसे एवा जीव उपर ठाकोर जी कई रिते कपा कर छे जे अन्याश्री जीव छे पहीर मुखी जीव छे श्राय महाप्रबु ये नू समाधान आपयो तदर्थम श्रीमदाचार्य चरणाम गूज आश्रय तदर्थम श्रीमदाचार्य जोक्क स्क्रपा करशे न शंशय ह। यमा कोई पन जात्नों शंशय करवानी आवश्रक्ताज मति धरी वखत विजार आवे जानता अने अजानता आपराथी अन्याश्रे थाई जायेच्छ अन्याश्रे थवाना कारण शूँच है श्रामाटे जीव आज नों अन्याश्रे करीभेशे गणी वकत तो इविस्थिती बनी जायेचे प्रीजनों के ए जीव ने अन्याश्रे थया पची खबर पडन नथी रहती, के एनाथी अन्याश्रे थई गयउ आपँ अन्यास्रे थवाना नौ कारणों बिचार करिये तब्रु चिंतन करिये एंतो घणा-घणा कारणों बिचार करिए शका है परनने तो मुख्य कारणों तो कि पहलू प्रभूमा और विश्वास ता अन्याश्वय थवानू मुख्य कालण छे कि आपने आपना ठाकूर्जी मा विश्वास मत्थी आपने आपना ठाकूर्जी ने छोड़ी ने अन्य पासे चेहे एननु कारण फिसू आपने मानिये छे कि आपना ठाकूर्जी ने अपनु साम्भडता नैथी आपना ठाकूर्जी आपना संकल पोन ञेंथोरा नहीं करे स्काल जानता अजानता आपने ए प्रभूमान्डरेनो और विश्वास प्रगट करियेच अन्याश्रह थवान आपने आचार्य चर्वन शी आचार्य महाप्रभुत आग्या करे छी कि पुष्टी मारगमा और विश्वास क्यारे नो करवो जारे मने प्रसंग नुसमन थाई आग्यों कि हन्मान जी ने रावन नी सन्वुक करे आशी आचार्य चर्य ने उदाहर नाप विचे शोड़ फिरनतनी अंदर प्रह्मास्त्र चातको भाव अन्ने ए आपनर ने आटला नानक्रा सुत्र थी कैरी दे बांधियों जातों तरतली नाक्षे अने तो लोखन नी जंजीरों थी बांधुआम आवे अने ज्यां एक नानक्लों और विश्वास प्रकट थयो हनमान की तरह त चुटा थी गया प्रम्मास्त्रनू मान राखिने जे हनमान की बंधाई गया हाता और विश्वास ने कारणे एक मुट थही गया अविश्वास एक अन्या श्रेड नी भैली सेली इछे जो आपने अपना ठाकपोर्जी ने जोडी ने वीजे जईये छे तो यह मान्जो कि आपने अपना प्रभुमा अविश्वास नाक्ट थी जो कारण अपना थेर्य नी कमी विवेक नी कमी आपनाम एकलो थेर्य नती रहो आपनाम एकली धीर जी नती रही नाक्रू दुखावे नाक्रू कष्टावे नाक्री कोई विप्दावे अले तर अजो दोडी अजो कि भीष्वास और थेर्य कमी एक अरविष्वास अन्नयाष्री नी बीचिस्द। अपने कए एक शीचिक दिरजाड मेठा मैठा दिरजा नाक्रे चेकोण आपना आचारियों कहें छे देज धारन करो त्रीजों कालन जो विचारी शकाए लोब लोब आपने दोड़ा वेज गे एक जग्याए ब्येस्वा अनथी देतु अन्याश्रे ध्रवानुई आ त्रीजी स्थीडी ए लोब छे आ मेडवी लोब अलू मेडवी लोब आ कारिये मारू सित्त थेई जाये आजे लोब भृत्त अन्याश्रे आज गया जाओ तो तुमने सारों लाब थसे आ मंत्रनों जाप करो तुमने लाब थसे आदिनी देवतावनी उपासना करो आप वार करो अन्याश्रे आपने ए रस्ता उपर चालता जहीं जहिए है। इस अन्याश्रे कराय से एक जाय रव्योदाली आपने आज्याश्रे करा कारतेakukan किरभा रव शणी भार करे कोई रवी बार करें कोई सोंब रप्र। ग़्यल आप रया बदो करवाई। चोथो विचार, चोथी सीडी अन्याश्रे थवाने जो विचार ये शकाय के दुझ संग ना लिदे अन्याश्रे थाच। कोई केवा व्यक्ति ना संग माझे आपणे आवी जीए अन्य परणाम स्वरूप ए अन्याश्रे नो भोग आपणे बनी जेता होई येज। अन्याश्रे नू स्वरूप गणू प्रुहत्य चिए। जाधारन रिते अपड़ेशू मानिये के अन्य देवी देवतावनू आश्रे करव एज अन्याश्रे चे। इकलु सुक्ष्म स्वरूप नतिक। पुष्टी मारग मां महाबाधग जो भगवदियों ना शब्दों मां कहिए। तो भक्त कवी दैयाराम भाई तो त्यासुदी कहेज के मोटामा मोटों कोई रोग होए। तो अन्याश्रे चे। अन्याश्रे असमरपित आवे मोटा दुस्तर रोग। सर्वबस्तू श्रीनाजी ने समरपिये। उचिस्थ करवो भोग। भोग करवो हरी भक्तनी संगे। तैयाराम भाई तो त्यासुदी कहेज के आपना मारगुमा जो कोई मोटामा मोटो रोग होए। तो अन्याश्रे थी मोटो कोई रोग। आपनो आश्रे छोड़ी, आपना वल्लबनो आश्रे छोड़ी, आपना ठाकुर्जी नो आश्रे छोड़ी ने पीजा देवी देवतावनो आश्रे करवो। एज अन्याश्रे छे। शियाचारी त्रणतो ध्यासुदी कहेजे के प्राकुर्था सकला देवा गणिता अन्त कंभुहत। पुना अन्त हरिस्तस्मात। कृष्ण एवगति ममा। क्या आपड़ी आप ठाकुर्झी ने छोडिंने फुन पुर्षॡतमने छोडिंने जै अन्याश्रे देवी देवताह से जये चेjänे extensive energy . पुना नंदने प्राकुर्थतो केवल पुष्टी पुर्षॡतममझ चेह। येन केन प्रकारेन बस प्रश्णा श्रय ग्रश्ण एल उगती मौमां येम बाल्य वस्थामां बधाज पांडवो प्रसंप्रसित्त छे ने जारे गुरुद्रों ने भेगा करेया औरो पुनाता पांडो पुनाता अन्य बधाने पूछुआ मां एक लक्ष आपको बधाने पूछुँ तुर्योदन ने पूछुँ पे तने शु देखाये छे कि मने आपको जहार देखाये छे पैस्नों करें आपणरे जानिये छेन उतर तक है मने तो मारू लक्ष देखाये छे मने ये पक्षी नी आंख देखाये पैश्नों पनों एवो जुगोए इने जरे पुछुवाम आवे कि तनेशु देखाये छिले तो एटलू जगे मने तो माराश्री वल्लब ना चना बिन्दज देखाये छिले द्रड़ इन चरनन केरो भरोसो श्री वल्लब नख चंद्रशटा बिन्द सब जग माही अंधेरो द्रड़ इन चरनन केरो आ एकाश्रे आ द्रड़ाश्रे नी वाद छिए एक उस्तु याद राग्जो प्रिजनों जेटला आपने दूर हसुन जेम कोई व्रुक्ष होए और एक व्रुक्ष थी आपने दूर उभाव होए तो आपने आखो व्रुक्ष देखाये परन्तु जेटला ए व्रुख्ष थी निकट जहिए नजिक जहिए पचि आखु व्रुख्ष न थी देखातू पचि तो केवर मुड़ज देखाए जहिए पण आपने आपना ठाकूर जी आपना वल्लव सिवाय जो बद्दूज देखातू होई तो चोकस एवात मानी लेजो के आपने आपना वल्लव थी आपना ठाकूर जी घणा दूर उभाज जो आपने केवर मुड़ज देखाता होई सूर कहा कहे दिविद आँधरो अरे सूर्दाज जी आपने तो ठाकूर जी के गुणगान करे हैं वल्लव के तो गुणगान करे ही नहीं ते वक्त सूर्दाज जी ने कहो पड़ू सूर कहा कहे दिविद आँधरो पिना मोल को चेरो यही तेही तेही यही कछुन्या संदेही. में भेद चोय न्यारो देखतो न्यारो गाथ ने, में जुदु जोयू होथ, में मारा ठाकुर्ची माने, मारा गुरू मा अवर्सभू मा भेद नथी जोयू प्रफम शोपान प्रफम सीड़ी मानो आपने शिघुकुलनाजी चड़ावता होए प्रफम सित्धान्त आपने शिघुकुलनाजी आपता होए कि सवधी पहला अन्याश्रे नो त्याग करो वे जनों, अन्याश्रय केवल क्रिया थी नथी था तो, वानी द्वारा पन अन्याश्रय थेई जाए जा अन्याश्रय ताम विचार करिये तो त्रोण वीत्य था एक वानी द्वारा, एक विचार द्वारा, और त्रिजु वर्तन द्वारा के क्रिया द्वारा जेने अपने खई शक्ये जें वार्ता प्रसंगों नी अंदर बसुवावन वेश्णों नी वार्ता एक ब्राम्मणी उज्जेन की आपको बदा सत्संग परायन जोएकल आपने तरदन ये वार्ता मुस्मान थाई आवशे कि जारे श्रिकुसाएजी पासे आ ब्राम्मणी उज्जेन नी आवी घना मधा वैश्णों त्याँ श्रिकुसाएजीनी सवन्मुक पढ़णा आता अने ए भीड मा ज्यां बद्धाने नाम निवेतर ने दिक्षा श्रिकुसाएजी आपको आता आता ए ब्राम्मणी पर पासे नाम निवेदन ने दिख्षा लिए अच्छी तो ब्रह्मसबंद थयू पड़ जारे नाम निवेदन श्रीकुसाइंजी करा गयो और अन्नी वैश्णों ये जोयू जारे एकांतमा श्रीकुसाइंजी ने विंति करी के जैराज ये ब्रहामनी तो व्यभीचारी हैं आप आपने याकुब क्यों नाम निवेदन करायो और ध्यान आप जोटा श्रीकुसाइंजी ये मानों उद्दर नथिया पर ओगए मारग नों सिद्धानत आपर आपर अब अब श्रीकुसाइंजी इटलू उचके तूं याकुब कह जानों अभीचारी कौन है जाकी उद्धी जाकी इंद्रिया ठाकूर्जी में समर्भित ना हो जाको मन ठाकूर्जी में समर्भित ना हो जाकी सरवेंद्रिये प्रबुवे विन्योग ना हो पो वेभीचारी है आट भावति ये ब्राह्मनी सेवा करती अनि पछिंतों प्रसंग आवे छे कि एना गाममा जमीन मापवावादा आवे आवे अब दाने तरते इसमन खेई गरुऊऊ अशे अनिये जमेन मापणी करिंगे जवा दो जमेन जनारे यह भ्रामनी करते उट ये मापुनी करवा वाला हात्या एने एटलूज करूँ के में तारी जमीन मापी चे थोड़ीक वधारे तारी मापी चे ए ब्रहाम्मणी ना मुखमा ची तरत बोलाई गरू तेने मुहे जिवाई याद करोई ब्रसन आजे वानी द्वारा जे अन्यार्ष्राय छे ए ब्रहाम्मणी ना मुखमा ची इवल एटलूज बोलाई गयो के तेमोहे जिवाई ठाकूर्जी जे सानुभाव जतावता मांगी मांगी ने आरोगता तरत पीठ दई ने बेठा आने पच्छी तो युपन आवे छे के गुसाय जीना घरे पधाली गया आपने तो सहच मां चानता आजानता कितली वखत आ मुखरता दोश के पची अन्याश्रे वानी द्वारा करता होये छे चावधान भजो प्रीजनों करतुम अकरतुम अन्यता करतुम सर्व सामर्थ आपना पुष्टी पुर्ष्वत्वम आपना माथे विराजे छे जे पन काई थे रवेवुचे इनी क्रपाथी अन्य जे काई पन थशे इनी क्रपाथी थशे केवल आटलूज बोली छे के तेने मोहे जिवाए यारे तू जिवावारों को जेनों धनिये ना घरे विराज तो होए जेनी राती सेवा करती होए इना होवा छतायम जो बोली जाए ठाकूर जी गई जी ते सहन करें जो गुसाइजी ना घरे बधारी गए जो आप वानी नो अन्याश रहे जे प्रिदा आप जो कुष्णदास मेगन ना प्रसंग मा प्रसंग तो गणो विस्तारती लिश्यकाईपना चंक्षिप्त मा एमना मनमा एज भाव हतो के शी बल्लभ मारा गुरुने तयां एमना जे पहला ना जे गुरु हता एमने तयां पधारे का विचार थी अन्याश रहे जी आचा अन्याश रहे जी आचारे महाप्रभू, महारगनों सिद्धान्त, मुखरता दोश ना पंड ने आपया पड़ गुरु ने तया नथी बधारे लिश्यक निकेंक ए अन्याश रहे नुज फळ परिणाम कि जारे बारम वार एतले के बेक त्रोण प्रसंग एवा आवे छे श भुषादास मेगन्ना कि शी आचारे चरणे कहो कि मांग और एक ने एक वस्तु मांगी जाए अन्याश रहे नुज परिणाम्चिक इवा रहे ध्याद्वारा अन्यास्रे आप जो नामदास संभरवारा नो प्रसंग होते दो भगवदी है पन स्त्रीन अन्याश्रे आतो श पुत्र हो रगो छता पन ए द्रण आश्रे नी कमी कोई आवी ने श्त्री ने कहुँ, कोई अन्य श्त्री हती है ने आवी ने कहुँ कहिए आवेवचे बताऊशे के पुत्र थशे के पुत्री थशे पुत्र थशे के पुत्री थशे ने प्रसंग छे ए पुत्र थशे ए पुत्र मलेच थशे आप्रिया ध्वारा अन्य श्त्री थशे कि प्रसंग खरेकर एक प्रसंग उस्मन करवा जेग। जारे दामदास संभर वारा तेहे छुट्टयों, जारे रातो रात हाकुर्जियाने जिट्लू कुन साहित जहतु है बद्धू एस्त्रिये रातो रात शी आचारे चलने तिया पद्रावित दू कारण, कारण के पुत्र मलेक छतो आवी ने बदू लुती जर्षे तो पुष्टी भक्ती मारेग में प्रिये जनो अन्याश्रय ए महा बादक छे भगवदियों ना शब्दों मा कईये तो अन्याश्रय थी मोटो रोग विजो कोई न तो ये न केन प्रकारेन आ अन्याश्रय थी डड़पत्र है नो अन्याश्रय नो अन्याश्रय थी अन्याश्रय थी जब जीयों अन्याश्रय करत है त्यों त्यों ठाकूर जी सो दूर परत है भाहिर्मुक होत है द्रड़ अन्याश्रय भक्त है सो तो अन्याश्रय कदाभी नाहीं करत जब कचू लोकिक सुख दुख जियों को होए तब यह द्रड़ता राखे जो श्रीजी करेंगे सो भली करेंगे पस एक एक नानपड़ी एक वात करतुम करतुम अन्यथा करतुम बस इठाकूर जीक छे एक एक गांठ बांधवानी आवश्रक्ता छे प्रीजनों जो अन्याश्रय ची बचवु हैं कि जे काई पुन करसे एक प्रभू मारू भलूज करवाना छे जो आपना उष्टी मारक माई पूँ सुंदर मजानों अन्य एए शंकल्क ए मनोरत इच्छाओं गुरी ठाई जाए तो आपने एम जानवो के भगवत क्रपा एठाकूर जीक छेना संकल्क लोकि क्या लोकी बशिधा था एठाकूर जीक्रपा थी फूरा थाई गया दिक्राना लगन करवाता दिक्री ने प्रणा भीची के खर बनावू तू के पलाणू कारे हतू के ठाकपुर्जी नो मनुरत करो लोगी करो कि जे पण काई संकल्प प्रीजनो ये बद्धा जो संकल्प जो पूरा थाई जाए तो एक भाव राकवो के ठाकपुर्जी नी पाच्यों अन्ने जो ए संकल्प पूरा नो थाए तो एक भाव राकवो के ठाकपुर्जी नी जेवी इच्छा हो आप भगवदियों नी वानी इचे प्रेजिए अपना भगवदियों मोटा वाईष्णो वडिल वाईष्णों ना मुख माती सदा आज शब्तो सर्ता ये त थाकुर्जी जेए काई कण करसे ने बिढ़ो जे रिक्से श्यी गोकुल नाच जी आहिए आज वातने गांट बांध्वान नी कही रहायाएचे कि मनमा सदा एज भाव राकोप्री जनों कि थाकुर्जी जेए काई करसे ये भलीज करसे. खाकुर्जी मारू अहीत क्यारे नी विचारे। असूर नो पर जो ब्रभु उधार करता होए, तो अब्ड़े तो शी आचारे महा प्रवुना सेवक थी, वैश्नों थी, आपड़ा उपर प्रुपा केम नी करें। प्रहलाजी नी जे स्तूती आपड़े लिदी जारे फल स्तूती में आपड़े वातनों विचार करें। के छिले प्रहलाजी ये कहूँ, के प्रवु आप इतली गृपा करो के मारा पिता नो उद्धार थाए, येने भले आपने साथे वेर बांजो, पन इनो उद्धार थाए, पिता साथे द्रेश भाव नो थी राक्वें। के प्रहलाज तारा जेवा भक्त जे कूरमा चन्मया होए, येनी तो एक्विस पेढ़ी तरी जाए, तो तारा पिता ने ही क्या वाद करी रहोजी। सदा एज भाव राखिए प्रिजनो, मैं तो तास हों, सुख दुख तो दे के प्रारंब से होत हैं, तो तो भोग नहीं पड़ेंगे। सुख अन्य दुख तो आ दे ना प्रारंब थी, आपने ये प्रारंब थी जे लईने आवे आजी। ये तो भोग वाज परशे, एसो द्रड अश्रे राकनो, अन्य अश्रे से डर्पत रहें। पहलो सिद्धान्थ श्री गोकुल नाजी नो, जेनु आपने बारम बार चिन्तन करवानी आवश्रक्ता छे। आगाल श्री गोकुल नाजी विजा वचेना मृतनी अंदर, कुप सुंदर आग्या करी रहाया छे। अन्य अश्रे विश्रे तो ओ मोटव चे संक्षक मा जापड़े विचार करे हो। अहिया विजा वचेना मृतनी अंदर, कुप सुंदर श्री गोकुल नाजी, अब कल्यान भट प्रती तहज हैं, जो वैश्नवन को प्र्यानी मात्र पे दया राखने। ध्यान आपो, जो कुण्जरते चीटी पढ़ियांत सब में एक ही जीव जानतों। कुप सुंदर वचेना मृत, हैया श्री गोकुल नाजी आपनने कही रहा छे। कि जीव मात्र उपर दया राखने। आपरो धर्म छे परीद। भागवत नी अंदर धर्म ना चार चर्ण नी चर्चा करवा मावीच। सत्य, तप, पवित्रता अने दया। आ धर्म आ चार चर्ण उपर उपवचे। सवती पहलू चर्ण छे सत्य, सत्य यूग नी अंदर धर्म आ चार चार चर्ण उपर उपवचे। पर जेम जेम यूग परियंत, यूग बदलाता गया, एक एक चर्ण धर्मनु नश्च थत्व। सत्य यूग माँ चार चर्ण हता, परंतो त्रेता यूग नी अंदर सत्य नश्च थई गववचे। अवे धर्म त्रण चरण उपर आवे। द्वापर यूग नी अंदर तप नश्च थईू। धर्म बे चरण उपर आवे। अने कल्यूग नी अंदर पवित्रता नश्च थई गई। अवे धर्म केवल एकज चरण उपर छे। अने ए चरण छे तया। प्रिजनों शास्त्रों तो त्यां सुधी कहे छे। नसा दिक्षा नसा भिक्षा नतत्दानम नततप नतत्ध्यानम नतत्मानम दयायत्र नवेज्यते। शास्त्रकारों कहे छे के दया वगर दिक्षा भिक्षा नतत्ध्यान चे काई पड़ सत्कर्म छे। ए बद्धाज निरण ध्वक्त ही जाये छे। दया धर्म को मूल है पाव मूल अभिमान। तुलसी दया न चांड ये जब लग घट में प्रां। तुलसी दाज जी तो कहे छे कि ज्या सुधी आ धट मा आ दे मा प्राण छे त्या सुधी। दया नो ध्याग नो करवो जो ये धर्म नो मूल ए दया छे। सर्वतम स्तोत्र ने अंदर प्रभु चरन शिखुसायेंगी आचार्य चरन ना प्रागट्यनो हेतु बतावतावतागिया करी गया चे। दया नीज माहत्म्यम करिष्यन प्रगटम हरि वान्या यदा तदात्वास्यम प्रादर भुतं चकात रहि करते दया या नीज माहत्म्यम शिआ अचार्य चरन नू प्रागट्यनो हेतु शिखुसायेंगी बतावते रहेंजे के जारे ठाक्मूरजीने इमना अनन्य भक्तों ओपर तया प्रगट्य थया आवि तया आवि और पोतानों चे नीज माहत्म्य प्रगट करवानों विचार पोता नू महात्मय, पोता नू नीज महात्मय, पोता ना भी अधिक कुण जानी शटे, तो आपे मुखार भिंद रूप अचारे चरन नू प्रागट्य थेु। ठाकोर्जी नू स्वभाव प्रेजनो दया युक्त छे। अजे विचार तो करो प्रेजनो, आपने आप कड़ियू की जीव केट कितला दोशो थी भरेला, केट कितला अप्राधो करेला, अने छता चारेशी ठाकोर्जी नी, क्यारेशी वल्लव नी सन्मुक थाईये। तयारे एंज करुणा नी स्वभाव युक्त दया करवा नोचे। कम्मे ते वो दोश्यूक्त ची होंकिएम नहोए। वड़ हो ar आपना पुर्ष्री पुर्षोतम नो सुभाव की ओचे, खुप सुंदर आज्या कड़े छे पर्मानन्त संदेहो दयालुह सूतरावपी साकथम सहते क्रश्नो दयाभावं जनेश्वभी शेरायचरन आज्या करेचे के आपना प्रभुनो सुभाव दया करवानों चे ठाकुर्जी उपर विश्वास राको गम्मे तेवा होये प्रभु पासे सन्वुक्तसू तो ठाकुर्जी नीच भगतों उपर दयाज करशे येने श्री आचार्य महाप्रभुनो द्रण आश्रे छे श्री बल्लभ पदांबोज भजनाद अरणाद अपी दयापर अकदाचित्तं न जहादी चनह भरी कि जे जीवों ने श्री बल्लभ नो आश्रहे छे एवा जीवों उपर आपना पुष्टी पुर्षोतों सदा दयाज करवाने चार्णाद तो अहिया श्री गुपुल्लाजी मानो बिजू कर्तव्य अपने बतावता होये कि भःष्णोय पठोर नहीं बनते पत्थर जेवा नो बनिये माखन जेवा बनिये नो नीत जेवा बनिये जेवा अपना पुष्टी पुर्षोतम से जेवा अपना श्री बल्लभ चे याद गरोये प्रसंग जारे श्रीकुसाईजी आगराना मारगों परती पसाड थता हता अन्ने तिया जी मारगमा आपे जोयो एक उकोंजर जल नी इच्छा थी व्याकुड अती उष्टकालनो गर्मीनो समय अतो अन्ने तरह तक श्रीकुसाईजी सेवा ने आग्या करी कि ये कुझरी कुझ जल पान कराओ कि जी कोई व्यवस्था नो आती केवल श्रीकुसाईजी नी जारी जी आती श्रीकुसाईजी आग्या करी कि जारी जी वेसु जल पिवाओ सेवा कोई जी राज ये कुझरी को जल पान कराएंगे तो जारी जी छू जाएगी श्रीकुसाईजी इटलाज वचन कहया कि जारी जी तो दूसरी आएगी या के प्रान चले जाएंगे तो कैसे आएगे जैसे अपने पुष्टी पुष्ष्षतम क्रपालू हैं दयालू हैं ये वाज आपना श्रीकुसाईजी आपना श्रीकुण्द्व पन क्रपालू दयालू जे लगते जैने कठोड नो बनिए प्रीज नो पोमण बनिए हरी रस तब ही तो जाय पईए कोमल बचन दीनता सबसो कुमर बचन जो ए दया आपड़ा शब्दों मा प्रगट सवी जो ए कोई कठोर व्यक्ति होए नै तो एनी ये कठोर ता इना वानी तुवारा प्रगट खई जाये चुपी नोर है कोई कोमन व्यक्ति दयाणू व्यक्ति होए तो इनी वानी तुवारा इनी ये दया इनी ये दिनता प्रगट खई जाये छे ए छुबाती नत्र धर्मनों मोड प्रिजनों दया अच्रे अन्य एज सिंधान्त एज करता प्यों है या विजावचनाम्रुत नी अंदर मानोश्य गोकुल नाज्य आपनने कहीं डया होए कि वैश्न वे दयारा कि जीव मात्र भगवत अंश चिंद जानता अजानता कुछ अप्राद नो थे जाए ये वातनी सावधानी राखे अगर त्रिया वचनाम्रुत नी अंदर जो आच इटला को वचनाम्रुत ने प्रिजलू इन्हों आपता चिंतन करता जेचो आजे जेटलो समय जे सवाधा साड़ात स्थवा अवे आचे पन विचा रतों के चार्थी पाँच वचनाम्रुत लेए तो एकाद में वचनाम्रुत नो चिंतन करिये आजितला पन वचनाम्रुत इन्हों चिंतन आवशक्ष आ केबल सांबलवा माटे ना नथि आ कोई कथा नथि थाई रही आश्री गोपुल नाची जे वचनाम्रुत करिया छे जे आज्याओ करी छे एश्री गोपलेश प्रभुनी आज्या हुम्हों आप सुधी पहुंचाड़ी रहे वच्छु अधिया उन्हों का भक्ता नती याने आप कोई श्रोता नती उन्हों तो बस एक दुधी नू कारे करी रहे वच्छु जे श्री गोपुल नाची वचनाम्रुत करे आज्याओ जे आपे एक एक कर्तप युनू निरुपन आप चोवीस वचनाम्रुत नी अंदर करी उच्छ चाहिए बस आप सुधी पहुचाड़ी रहे ओजुए तो जे वच्छनाम्रुत नी आजए चर्चा था है इनुँ चिंतन अत्यंता आवश्यक्छ अज़े आगर त्रिजा वच्छनाम्रुत नी अंदर श्री गोपुल नाची आजिया करे छे अब तीसरों वच्छनाम्रु शुरिगोकुरना जी क multiples कहत हैं, जो वैष्णेवनंको सदा प्रसन रहे को सुन्दर म्रा नाम उचे आ वाष्णेवन सांबड़ता नी साथ एज अगना वैष्णोना मुकमणनुलि पर प्रसन तावी कहे वैष्णेवन्कों सदा प्रसन रहे एक उस्तो याद राखोवाना विष्णो, प्रसंदता भीतर थी प्रकट थाए छे, ये बाहर के वेचाती मरती नाथी, क्या आपने शौपीन करवा गया हुए और चालोने प्रसंदता लेता आवी, नहीं, प्रसंदता तो अंदर सी ही प्रकट होती, शिवकुल्नाजी आगया करे चे के वेष्णवेन को सदा प्रसंद नहीं, प्रसंद रहे नो इतले शूप, वेष्णवे आनंद मा रहे उप, आ आनंद, आ स्थिती कही रीते सर्जासाथ, आवी अवस्था के रीते थाशू, आ कही रीते शक्य बनें, जारे जीव सुख मा हरशित नो थाए, और दुख मा दुखी नो थाए, पुर्व माज अपने ये वात ने समझी गया चीए, कि सूख और दुख ए प्रारंब थीज मडे लूँचे, ये वात आपने स्पर्ष्ट स्वीकारवानी आवेश्च्टाच, आ प्रसंद आनी चावीच, कि सूख मा हरश अधित नो थाए, धानकड़ू सुख मले, धानकड़ी काई खुषी मले, एमा चकी जएए, अन्ने धानकड़ू कष्ट आवी जा, एमा दुखी थाईए, श्री गोगुल नाजी एवा जिवने सावधान करी रहेंचे, जो तमारे प्रसं रहु हो होए ने, तो एक एविस थ अधिती प्रगट करवे पडशे, प्रसं नता प्रेजनों अंतर थी प्रगट थाईए, बगवधियो ना जीवन मा, भक्तों ना जीवन मा, एद दुख हो, उचु नथी आगए, आप जो श्मद भागवत नी अंतर कुंताजी नी स्थुति, कुंताजी मु चरित्र आप दर केट केटलू कष्ट हैंने मडियो छे, पोतानू राय पाट, पोतानू घर बतु छोडीने वन्मा विच्रण करू लाक्षाग्र, और छेले उत्राना कर्भमा पंद, केट केटलू कष्ट हैंने जारे, आप बद्धा कष्ट मां थी निव्रत थाईने, जारे मान्द जा रहे हैंने, वारिका पधार्वानी तियारी करी रहा छे, ते भगते ये हाथ जोडी कुंताजी भगवाने सुख इननती करी, तूती करी अने स्तूती थी इतला वजा प्रभु प्रसुन थाया, और कहुँ के मांगो, ते यारे मने सुख मांगियो, आ साधारन जीव तो प्रभु पासे मांगी शके, विपदह संतुता शष्वत अत्रत जगत प्रुत, ते प्रभु आप जो मायों को प्रसन हो, तो मुने विखदा आपो, मुने दूख आपो, ए दूख माहों दूखी नथी, कारण के ए दुख मां आप मारी जोडे छो, और ए शुख मां वो शुखी नथी, जे शुख मां आप मारी जोडे नथी, आ भक्त ना विचार चे, आ भक्त नो भाव चिटीजा, भक्त ने ए कश्ट कश्ट नथी लागतू, कारण के ए खबर चे के ठाक्पूर जी मारी साथे आप ए गंधी में धारण करे ली छे, माथा उपर तिलक छे, भक्त ने इस सुख पन, सुख नथी लागतू, जे सुख माँ प्रवुएनी साथे ना हुए। विपदो नेव विपदह संपदो नेव संपद विपदह विष्मर्णम् विष्णों संपन्नह नारायन स्मृति शास्त्रकारों कहे छे, के विपदा ए विपदा नती, संपदा ए संपदा नती, भक्तो माँटे विपदा एज छे, के जे क्षण भगवान नू विष्मर्ण थाई जाए। अने भक्तो नी संपदता, एमनी संपदी, एमनी मुडी एज छे, के सतत भगवान नू स्मर्ण रहे। भक्तो नी प्रसनता एमाज छे विपदे जनौं। प्रसनता एकैं पहले थी निर्मित वस्तु न थी, ए आपणी अंदर थीज प्रकट थाई छे जाना हो। कोमल बचन दीनता सबसो सदा प्रफुलित रहे, हरी रस तब ही तो जाए भईये। सदा प्रफुलित रहे जा। सदा मन प्रसन उल्लासरे रसना। अब राद, वक्त कभी शिकुपाल दास जी, वल्लवा क्यानी अंदर यत्तो गई रहे है। सदा मन प्रसन उल्लासरे एक वार विचार करो प्रेजनों, कि आपने कोई व्यक्ति मलवा आवे। सदा मन प्रसन उल्लासरे विचार करो आपने न गमतु होए तो आपना ठाकोर्जी ने गई रित्ते गम्तु है। एक आनन्द कंद छे, आनन्द ना निधी छे, आनन्द ना भंडार छे, आनन्द चे परिपून छे, परमानन्द छे, एक परमानन्द स्वरूपने आपनों दुखी मुख, कैरित्ते गम्षे। आपने प्रसन करवानी जावी आईया मानों शुखुल नाजी आपने आपी रहा छे, कि जारे कौन सेवामा होई ये, बस प्रसन रहिये, गम्मे तेवी स्थिती आवे, प्रसन रहिये। अगुट्थो ये भगवद ये प्रसन रहतों मांगी छे, आपने इस महन कराव एप्रसन उत्तम श्लूक दास जी है, पुरुमा पन आपने भगवद सस्संग अंतरगत कदा जा चर्चा मापे लिदो हसे, जोय हसे, पूतानी सत्ता नू भी रेडताने चारे शुगुसायें ने आप आद खबर बड़ी, वैष्णो जारे पर प्रशाद लेता, तो पुतानी सत्ता नू की, कालके इटलो बदो एप्रिश्रम करी रहा चे वैष्णो लाव हुँ एम्नो देहे पूष्ट बने तो पुतानी सत्ता नू की रेडता, श्री गुसायें जीने जारे क्रा ला आप जो कि हूँ आपना उपर क्यारे ओ प्रसंड थाओ। मांगी मांगी ने प्रसंड का मांगी छे। प्रभु याप एवी क्रपा करो। अमें तो दोस्ती परेलाची है। आप तो पुष्टी पुर्षोतम छो, क्रपा ना भंडार छो। आप रिजुपन खराँ, कीजुपन खराँ.. आप प्रसंड पन थाओ। पर अमारे अंदर क्यारे एवो भाव प्रबतनो थाओ। कि प्रभु आप जो अपक्वा मंग्ता हो तो एवी क्रपा करो। कि आपना उपर प्रसंड है। अभे तेवी कष्ट केम नहों, अभ्यो राम्दा साचोरा, श्ट्री आचारे चरम जानी जोई ने इमनी परिक्षा करवा माँटे, जारे पुले प्रशाद लेवा भेशता न। रामदास जी तो पातर से आचारेश जी करता अने जानी जोई ने इमनी परिक्षा करवा माटे क्यारेक बलुट्र लार उची पत्रवे, इन्ल ने घ्रवट्र चांजोची दरे क्या रेक्तों बोल से ने जे काई पन मलतो वो तानों भाग्य मानी ने रामदाज जी एक ग्रहन करता शी ठाकुल शी आचारे चन इतला बदा प्रसंद क्या पन खुरोद कि यहारे पन इमना मनमा तो भाव कि उंप अटली पती ठहल ने सेवा करोंचू वने पातड मां ओछू दरी बद्धाने तो सरकू दरेज अजे अग्नांता वर्ष प्री जनू क्यारे ने क्यारे काऊ भाव कि प्रसाद नी पंगत मा वेठा होया ने क्यारे क और को जो द्राई गय और मनमा यह माव आव जाये जिए अटली मदी ठहली सेवा करूचू अगू मनेज ना मड़ियो मनेज उचू मड़ियो तो भ्धाने उपणो ओधार ओढयो मनेज उपणो नो धारयो ष्भणो नाम आप बोल्या मारूज नाम क्या अजा आने पन आव आपको रामदाज जी नो प्रसंग इमनों चिंतन मनमा कर जो पुझे जाए भाव पुबाव भगवत भाव मा बदला ही देश प्याचार चरण वारम बाद परिक्षा करी चाता पन क्यारे मनमा एक प्रसंथा नथी कुई क्यारे मनमा क्रोध नथी करें क्यारे मनमा दूर्भाव प्रगट नथी करें सदा प्रसंग जढ़े आएचा प्रमानन सोनी प्रसंग जढ़े विचार करवा बेठा हो यह तो गणा गणा प्रसंग याद आवे आप्रण नी सेवा करता श्री गुसाहीं जी हमने कहुँ पन खराके पह सुंदर छे पन कैक मजूरी तो लेएजी दा करो आप इतला सुंदर ठाकोरजी ना शिंगार ने अब्रण बदा बनाओ जो परमानन सोनी ने करो काइं मरेतान एनूं आप आप्रण विलिंडर रिटा करो तमारे पन गरहस्ती चैट तुमारे भी गरहस्ती है आप निकड़ी गुजम चाहें इतला बदा श्री गुसाहीं जी प्रसंग श्री गुसाहीं जी करो के प्रश्रूद अमसे मांगो कि आप जो मने देवा मानता हो तो है प्रभु आप एभी कृपा करो कि आप मारा उपर क्यारे अप्रसंद थाओ प्रसंद ताज प्रभु ने प्रसंद करवानी जावी जिए जारे अन गम्मे तेवी स्थिती माश्य गुकुल नाची आगया करेचे कि सुख और दूख ने एक करीने जानू तो यह चित्त प्रसंद रहे शेए आजे आपनों सभाव केवो थाई गयोँ छे नाची रुकष्ट आवे तो आपने दूखी थेई तदा चित्त प्रसंद रहे तो सेवा मांपन आननदा प्रसंदानी साथे सेवा करिये तो प्रभुन प्रसंद आपने पामिये तो जो वेट फुदारेने आमारे करूँ पड़े छे तो यह विचार साथे करिये तो प्रभुनी प्रसंद आपने नहीं पामिशे तो श्रिवत भागवत नी अंदर विदूर जीयने मेत्रेजीनों संभाज छे तो सुन्दर संक्षित माए तो विचार करिये तो सुन्दर सुन्दर प्रश्ण करिया चे विदूर जीये तो सुखाय करमारी करोति लोको नतै सुखंवान्यतुपार रंपा बिंदेत भूयस्तत अवदुखं यदत्र युक्तम भगवान्पदेन्था ए मित्रेजी आ जगतमा जे कोई पन व्यक्ती छे ए सुख मेड़वा माटे प्रयत्न करेचे च्छता पन तुखी केंठाये चे आपने जे काई पन कर्म करिये ची प्रसंता माटे सुख माटे तो करिये चे कारण कारण के सर्वत्ती अधिक आवश्रक्षे जो धर्म असे तो धर्म ना फड़ स्वरूपे अर्थ सित्थ थसे अने ए अर्थ शांश्वत हसे जो जीवन माँ धर्म नहीं होए तो मडेलू अर्थ पन वयुज हसे सुखस्य मूलम धर्म हां शी आचारे महां प्रभू सुख अने दुख नी व्याख्या बतावी रयाचे क्या सुख अने दुख एशू छे दुखा भावम सुखम चेति आपने जेने सुख मानिये चिये वास्तवमा सुख नची दुख नोज अभाव छे जें दिवस अने राज प्रकाष नोँ अभाव यह आपने अंधकार मानिये चिये अंधकार एटले शू के प्रकाष नोँ अभाव एँ दुख एटले शू के सुख नोँ अभाव श्याचारे चरण आगया करी देंचे शुगो कुलनाजी स्पष्ट आग्या करे छे कि जे सुख और दुख ने एक करीने जाने छे एज आ प्रसंताने पामी शके छे तेने भगवद रस पाम्यों हों इना माटे आ संसार ना जितला पन रस चे बदा तुछ जलागे जेम पेडो लिधो होए दुदगर नहीं लिधू होए अने ए पेडा लिधा पछी आपने उपड़ मीठु दूद पिये तो दूद फिकू लागे छे के नसी लागतू आ के ना संसार ना रस ना रस ती अधिक आप भगवद रस पुष्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट् रस इने चाख्यो होए इन्या संसार ना रस बदा तुछ लागे छे के ना सकष्क भचनो के सुख ने दूख मां एक संभ भाव राखो शिवर भागवद मां दूख हावाना घ्रा बतावे आछे तुराचार, दुस्संग, दुरबुद्धी, दुराग्र, दुर्व्यसं, दुर्भाग्यन दुस्चरित्रती जीवन मां दूख हावे छे पन जेने द्रण आश्रे छे, जे सुखन दूख मां एक करीने जाने छे, ये सदा प्रसंग रहे छे तुह या अत्रीजा वचना मुड़तुनी है तुह है झाई स्कूट सुखने ठावे जेने छे जेने जेजिया जे ओर आवी जिएश्या, जे जेने हमाना एवे जेजिया, जे. जे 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 आवे जे? करेंसे करेंसे मित परनेंगेंद कि रधाउने कि अजित करो कुछा है what's happening जेजे आप से अन्मेट कर ऊपर से जेजे सदैं प्रसंणता ते भी परेस्चेती आवे जाए गम्मे तिटला कटु वचλα Eli केमन अंपाणिये मिल को घ्रो zwakós जो भुझु प्रसंणता अपन तोई प्रसंणतानों अनुभाव करें तो आओ समय मर्यादानों ध्याने राकी विजनों एज प्रसन्नतानों अनुभव आपने सतत सदा स्वर्वदा करता रहिए एज भावना साथे आजना आ सतसंग ने अहिए जविराम आपी आउती काले चुथा वजना मृत्ति आपने प्रारांब करशू ज्यां सुधी पोची शकायति आसदी आपडे कोंचवानों प्रेतना परशू आज आपडे शिगोखुल ना जी ना चुविस वचनाम भत्मा ची त्रोन भचनाम भत्मा ची चिंतन करी शक्या तो समय मर्यादा करने कि अवे अग्यार भागी रहा चे ले समय मर्यादानों ध्यान राकी आजना सस् बोलो श्रिवल्लभाद ही श्रिटी ये श्रीगोखुल ना तर्की पसाओती काले समय सर आप्रे नौ अगाती रारंब कर्सू अवे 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 श्मीटावे ना चुविस पूरा जेजे बो सुंदर ही ते समझायू ने जेजे आप स्री आवताम ने आप्रे करिशू अवे ना करसो के अपने चौविस पूरा जेट लेसू सिर्फ लेए आपने बोगेदी रस करिशू एक एक बभवेदी अधे अच्वे काता करिशू एक बश्री आप सरी किया ये घजे आ जेचे? हाँ, आपने बोटावर चैंच दन्वत परणाम। हाँ दन्वत परणाम। आप बावाइग क्या ने लग्की के तम्हे लास्ट बेदिवस मांटे अमने श्रीजीमंदी ना जुम्मा अधृयाप्री भैष्णावने बहु संदर गच्छान जो लावप पोछो पर आपने परीज बूठ व्या पूरो लाब आपसो दन्वाट जाए जे लौत रखनाम जेजे किव अबना दी सकी जाही हो जेजे वैशनोगो जेजे पतारी गया चे शर्वेवैसनोगो ने जेशी क्रश्ना तम्या अन्मुट करें जेशी क्रश्ना कहीं दो झाल झाल आट जीक्रस्ञान गर आट जैसीक्रस्णा अमुछाज। बात जास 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 जात ज़रn कार जास जास जासे जास जास सपना होग्ा कृत दोक्रश्णा lat coisa को डिशर कारें चाल जास वेल आद जो अवे भीड़ी सांट जैषी कुए दो सborमार में नान पर दिखी कौतर शाला दें welfare . याथ जैषी कुछन है जैषी क्रेशन काउडमा। जैषी कुछना. पर ले दुमेड़े पूरू करे市 Austral。 जैषी कुछना. ज है झाओने दोगा जया दोलो जो शेखर।